बात है 2023 की, जब NCERT की किताबों में महात्मा गांधी, नाथूराम गोडसे और आरएसएस से जुड़ी कुछ जानकारियों को हटा दिया गया था। 2023 में ही NCERT ने 12वीं की इतिहास की किताब से मुगलों का चैप्टर भी हटा दिया था, जिससे खासा विवाद हो गया था। अब एक बार फिर NCERT के सिलेबस में कुछ बड़े बदलाव किए गए हैं। ये बदलाव अयोध्या विवाद को लेकर है। सिर्फ अयोध्या ही नहीं, अयोध्या से गोधरा तक इस बार कई बदलाव किए गए हैं। कुछ अहम बदलाव जैसे Babri Masjid का नाम नहीं लिखा गया है, उसकी जगह तीन गुंबदों वाली संरचना लिखा गया है। साथ ही अयोध्या मामले से जुड़ी जानकारी को घटाकर आधा कर दिया गया है। जो पहले चार पेज में थी, अब वो दो पेज में है। NCERT 12वीं की Political Science की किताब में जो बदलाव हुए हैं वो हाल के दौर में भारत की राजनीति में आए नए बदलाव को डायरेक्टली या इनडायरेक्टली रिफ्लेक्ट करते हैं। क्या है ये बदलाव, इन बदलाव पर NCERT का क्या कहना है और इन बदलावों की आखिर असली वजह क्या है, यही सब जानेंगे आज के इस वीडियो में। हेलो हाय नमस्कार, मैं हूं गरिमा, आप देख रहे हैं SWITCH। सबसे पहले शुरुआत करते हैं इस बार के बदलावों से। उसके बाद हम बीते सालों में जो जो NCERT ने कुछ चैप्टर हटाए हैं जिन पर विवाद हुआ है उसके बारे में भी बात करेंगे। NCERT 12वीं कक्षा की Political Science की नई किताब बाजार में आ चुकी है। NCERT class 12 Political Science की किताब से Babri Masjid विध्वंस और हिंदुत्व का जिक्र हटा दिया गया है। पहले अयोध्या विवाद वाले हिस्से में दिसंबर 1992 में अयोध्या में विवादित ढांचे को गिराए जाने और भारतीय राजनीति, राष्ट्रवाद और सेकुलरिज्म पर पड़ने वाले उसके असर के बारे में बताया गया था। अब नई किताब में लिखा है कि सदियों पुराने राम जन्मभूमि मंदिर के कानूनी और राजनीतिक विवाद ने भारतीय राजनीति को प्रभावित किया, जिसका नतीजा 9 नवंबर 2019 को सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद अयोध्या में राम मंदिर के निर्माण के रूप में सामने आया। NCERT की पुरानी किताब में Babri Masjid का जिक्र 16वीं शताब्दी की मस्जिद के रूप में किया गया था। इसे मुगल सम्राट बाबर के सेनापति मीर बाकी ने बनवाया था। नई बुक में इसे तीन गुंबद वाला एक स्ट्रक्चर लिखा गया है। गौर फरमाइएगा, इसे कोई मस्जिद नहीं बोला गया है। इसमें बताया गया है कि तीन गुंबद वाली इमारत को 1528 में श्री राम के जन्म स्थान पर बनाया गया था। इसके भीतरी और बाहरी स्ट्रक्चर में हिंदू सिंबल्स और अवशेष क्लियर रूप से नजर आ रहे थे। वहीं बुक में Babri Masjid नाम के बजाय इसे तीन गुंबद वाला ढांचा और अयोध्या विवाद को अयोध्या विषय के नाम से पढ़ाया जाएगा। चार पेज के टॉपिक को दो पेज का कर दिया गया है।
बहरहाल ये तो वो बदलाव हैं जिनके बारे में सोशल मीडिया पर खासा चर्चा हो रही है। इसके अलावा भी कई बदलाव किए गए हैं, जैसे बुक से हटाए गए रेफरेंसेस में गुजरात के सोमनाथ से अयोध्या तक भाजपा की रथ यात्रा, कार सेवकों का रोल, Babri Masjid गिराए जाने के बाद सांप्रदायिक हिंसा, भाजपा शासित राज्यों में राष्ट्रपति शासन लगना और भाजपा की अयोध्या में हुई घटनाओं पर खेद की एक्सप्रेशंस भी इंक्लूडेड हैं। ये तो हो गए एकदम हाल के बदलाव के बारे में बात। अब इन सब के अलावा चैप्टर वाइज जो बीते कुछ दिनों में चेंजेस हुए हैं उन पर भी नजर डाल लेते हैं। Political Science की ही किताब के chapter one challenges of nation building page ten. ये चैप्टर आज़ादी के संघर्ष को बताता है। पहले की किताब में लिखा था कि सीमा के दोनों ओर से हजारों महिलाओं का अपहरण हो गया था, उनका धर्म परिवर्तन कराकर जबरन शादी कर दी गई और कभी-कभी तो परिवार के सम्मान के लिए उनके परिवारों ने उन्हें मार डाला। नए चैप्टर्स में सीमा के दोनों ओर से ये सेंटेंस को हटा दिया गया है और इसे और ज्यादा नॉर्मल बना दिया गया है। Chapter three politics of planned development page number 46। पहले लेफ्ट का मतलब था गरीबों का साथ देने वाले लोग और उनके फायदे के लिए सरकारी नीतियों की मांग करने वाले, लेकिन अब के वर्जन में लेफ्ट का मतलब बदल गया है। नई किताब में लेफ्ट उन्हें कहा गया है जो ओपन कंपटीशन की बजाय इकोनॉमी पर सरकारी कंट्रोल चाहते हैं। Chapter eight recent developments in Indian politics page number 136। पहले की किताब में राम जन्मभूमि आंदोलन और Babri Masjid विध्वंस के राजनीतिक इस्तेमाल पर सवाल उठाए गए थे। नए चैप्टर्स में सिर्फ राम जन्मभूमि आंदोलन पर अटेंशन किया गया है। NCERT political science book class 11 में भी चेंजेस किए गए हैं, जैसे पेज 112 पर लिखा था कि 2002 में गुजरात में गोधरा कांड के बाद हुए दंगों में 1000 से ज्यादा लोग मारे गए थे, जिनमें से ज्यादातर मुसलमान थे। अब नई किताब में लिखा गया है कि दंगों में 1000 से ज्यादा लोग मारे गए थे। इसमें इस बात पर जोर दिया गया है कि किसी भी दंगे में सभी समुदाय के लोग पीड़ित होते हैं। अब बात करते हैं कि क्या है NCERT का स्टैंड, जो रीसेंट चेंजेस हुए हैं अयोध्या को लेकर, उसके बारे में उनका क्या कहना है। Babri Masjid विध्वंस या उसके बाद हुई सांप्रदायिक हिंसा का संदर्भ क्यों हटा दिया गया? इस सवाल पर न्यूज एजेंसी पीटीआई को दिए एक इंटरव्यू में NCERT के डायरेक्टर दिनेश प्रसाद सकलानी ने कहा, हमें स्कूल में दंगों के बारे में क्यों पढ़ाना चाहिए? हम पॉजिटिव नागरिक बनाना चाहते हैं, ना कि वॉयलेंट, हिंसक और डिप्रेस्ड इंसान। NCERT के डायरेक्टर दिनेश प्रसाद सकलानी ने पीटीआई को आगे इंटरव्यू में यह भी कहा कि स्कूली सिलेबस के भगवाकरण यानी सेफ्रनाइजेशन के आरोपों को वो खारिज करते हैं। उन्होंने कहा कि बुक्स में जो ये बदलाव हो रहे हैं ये एनुअल रिवीजन का हिस्सा है। उन्होंने आगे कहा, क्या हमें अपने छात्रों को इस तरह पढ़ाना चाहिए कि वो ऑफेंसिव, आक्रामक हो जाएं, समाज में नफरत पैदा करें या नफरत का शिकार हों? क्या यही शिक्षा का उद्देश्य है? क्या हमें ऐसे छोटे बच्चों को दंगों के बारे में पढ़ाना चाहिए? जब वो बड़े हो जाएंगे तो वो इसके बारे में जान सकते हैं। खैर, ये तो है NCERT का स्टैंड जो हाल के दिनों में बदलाव हुए उस पर। अब जानते हैं कि कहां-कहां NCERT की किताबों को पढ़ाया जाता है। आपको बता दें कि अभी देश के कुल 23 राज्यों में NCERT syllabus पर आधारित किताबों को पढ़ाया जाता है। इनमें उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, राजस्थान, गुजरात, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, गोवा, कर्नाटका, त्रिपुरा, हरियाणा, मिजोरम और दिल्ली शामिल है। सीबीएसई यानी कि central board of secondary education के स्कूलों में भी यही किताबें पढ़ाई जाती हैं। NCERT का फुल फॉर्म है the National Council of Education Research and Training. ये एक इंडिपेंडेंट संस्था है जिसे 1961 में भारत सरकार द्वारा स्थापित किया गया था। NCERT की स्थापना दिल्ली में मुख्यालय के साथ की गई थी, जिसका मेन जो इंटेंशन था वो स्कूल की शिक्षा की जो एफिशिएंसी है उसको और बढ़ाना था। बहरहाल आपको जाते जाते बता दें कि साल 2023 में NCERT की किताबों से मुगलों से जुड़े कुछ चैप्टर्स को हटाया गया था, जिसके बाद खासा विवाद हुआ था। 2023 में ही NCERT की किताबों में महात्मा गांधी, नाथूराम गोडसे और आरएसएस से जुड़ी कुछ जानकारियों को भी हटा दिया गया था। बहरहाल जो ये चेंजेस हो रहे हैं NCERT की किताबों में और जो इस पर आरोप लग रहा है कि ये सैफ्रनाइजेशन का एक हिस्सा है, भगवाकरण का एक हिस्सा है, उसके बारे में आपकी क्या राय है? और जो NCERT के डायरेक्टर ने हाल के इंटरव्यू में बोला है कि हिंसक नहीं बनाना है, उसकी वजह से वो ये जो इतना भी वॉयलेंस हुआ है उसको नहीं पढ़ाना चाहते हैं सिलेबस में, आपको क्या लगता है कि ये एक जो सेंटेंस है ये कितना डिबेटेबल है? ज़रूर बताइएगा हमारे कॉमेंट बॉक्स में। मैं हूं गरिमा, आप देख रहे हैं SWITCH।